Hey guys, स्वागत है आप सबका पोकेमॉन रेडिकल रेड के एक और नए एपिसोड में। I think ये एपिसोड 1 होगा यार, नहीं एक और नए क्या, मैं भी पागल हूँ। तो आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पोकेमॉन रेडिकल रेड अपने चैनल पे। और this game is made by Sopor Cell and Koala 4। If you paid for this in any way you got scammed. Okay, कोई बात नहीं। ये एक गेम एक पोकेमॉन फायर रेड का रोम हैक है और आप लोग इस गेम के लिए बहुत मेरे को ये बोल रहे थे कि यार रेडिकल रेड खेल, रेडिकल रेड खेल। मैंने ये गेम कभी खेला नहीं है, बट हम लोग ट्राई करेंगे। ये तो टिपिकल पोकेमॉन प्रोफेसर वो का इंट्रो है, तो हम लोग इसको स्किप करेंगे, मतलब मैं पढ़ूंगा नहीं, मैं आपसे बात करूंगा यहाँ पे। और इसमें एक अपने को रैंडमाइज़र का ऑप्शन मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। तो हम लोग आज मतलब हम लोग रैंडमाइज़र ही खेलेंगे। हमारा ऑब्वियसली नेम ओमकार होगा और क्या हो सकता है। फट से हम लोग हमारा नाम सेलेक्ट कर लेते हैं जल्दी से जल्दी जितना हो सके, क्योंकि यार गाइज रैंडमाइज़र खेलने को मिलेगा फर्स्ट टाइम बहुत टाइम बाद, तो और क्या हो सकता है। ये ग्रैंडसन, इसका नाम हम लोग क्या रखेंगे, इसका नाम हम लोग रख देंगे गैरी, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि गैरी जैसा दिखता है यार, और क्या चाहिए। चलो जर्नी हमारी स्टार्ट हो चुकी है, पोकेमॉन की जर्नी स्टार्ट हो गई है। चलो ये गेम में सबसे अच्छी बात है कि हम लोग यहाँ पे इंडोर रनिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले पीसी में जो भी हमारा पोर्शन रखा रहेगा वो निकाल लेते हैं। डिपॉजिट नहीं, हमारे पास है ही नहीं कुछ, तो डिपॉजिट क्या करेंगे, पोर्शन निकाल लेते हैं फट से। ओके, I think मैंने पोर्शन निकाल लिया, एक मिनट बैग में चेक कर लेता हूँ मैं। जी हाँ, पोर्शन है हमारे पास। चलो हम लोग अभी नीचे आके ट्राई करेंगे। Do you want to set the randomizer option? This randomizer encounters trainers and gifts but not the boss battles. This can not be turn back on और ऑफ। ओके, मतलब एक बार ऑन कर दिया तो फिर ऑफ नहीं कर सकता। Many legendaries can not be encounter. Okay, do you want to set the randomizer option? हाँ, रैंडमाइज ही खेलेंगे। Do you want to set hard mode for randomizer? This restricts you from encountering better Pokemon. Guys यार इतना, एक तो देखो मैं पहली बार खेल रहा हूँ तो इस बार हार्ड मोड नहीं खेलेंगे, नेक्स्ट टाइम जब भी खेलेंगे तो हार्ड मोड खेल लेंगे। Normal randomizer mode has been set. Okay, तो चलो I think अभी हमारे पास रैंडम पोकेमॉन आएंगे I guess. Mummy से बात कर रहे थे। Right, all boys leave home someday, it said so on TV. Oh yes, Professor Oak next door was looking for you. हाँ पता ही है, प्रोफेसर ओक से मिलना ही होगा। Pallet Town, typical Pallet Town. ये गैरी का हाउस है, ये प्रोफेसर ओक की लैब है और ये वही बंदा। Technology is incredible, you can now sort items in the bag using the start button. चलो इस बार कुछ तो नया बोला। अभी प्रोफेसर ओक वो कहेंगे hey wait don't go out. Professor Oak आप मेरे घर से क्यों कर रहे हो, मतलब मेरे घर से क्यों आए आप, मैं क्या समझूँ इसका मतलब। It's unsafe, wild Pokemon live in tall grass. Okay, you need your own Pokemon for your protection. I know, here come with me.
ओके कोई बात नहीं, देखते हैं इसमें रैंडमाइज़र में कौन से पोकेमॉन इस बार मिलेंगे अपने को। इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स है इस गेम में, जैसे जैसे हम लोग आगे आगे जाएंगे वैसे वैसे आपको पता चलते जाएगा। Grandpa I am fed up with waiting. Okay Gary, let me think. Oh that's right, I told you to come, just wait. Here Omkar, there are 3 Pokemon here. Haha, the Pokemon are held inside these Pokeballs. When I was young, I was serious Pokemon trainer, but now I am in my old age, I have only 3 these left. Okay, you can have one, go on, choose. Okay. Hey Grams, no fair. What's about me? Okay, be patient Gary, you can have one too. हाँ ये तो चाल है प्रोफेसर ओक की, क्योंकि वो अपने ग्रैंडसन को हमारे ऊपर एडवांटेज रखने वाला पोकेमॉन चूज़ करने के लिए बोलेगा। ये क्या है, पहले ही गैलेड? Are you serious? नहीं, गैलेड तो नहीं चाहिए। देखते हैं और दो कौन से है। दूसरा ये कौन सा पोकेमॉन है, इसको तो मैंने पहले कभी भी नहीं देखा। अरे इसमें भी कोई पूछने की बात है क्या, हम लोग ऑब्वियस सी बात है गैलेड के साथ जाएंगे यार। हमारा पहला पोकेमॉन है गैलेड। रैंडमाइजर खेलने में यही मज़ा आता है, क्योंकि गाइस इसमें हमारे पास है ना कोई भी पोकेमॉन आ सकता है, लिटरली कोई भी पोकेमॉन हमारे पास मिल सकता है। नाम पे मत जाना, वो चेंज हो जाएगा बाद में। तो चलो अभी गैरी के साथ फाइट होगी। Wait Omkar, let's check out और पोकेमॉन। देख ले, बैटल भी मत करना मेरे से, सच बता रहा हूँ, बहुत दर्द होगा तेरे को। ऐसी मौत मारूंगा ना, मौत नहीं क्या बोल रहा हूँ मैं, बुरी तरीके से मारूंगा। इमोलगा एक electric type and flying type Pokemon है I guess. और हमारा तो गैलेड, आपको तो पता ही है गाइस गैलेड कितना ओपी पोकेमॉन है, जो कि मेरे को इतना स्टार्टिंग में मिल गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और ये सब पढ़ने की तो कोई ज़रूरत नहीं है गाइस, मेरे को पता है बेसिकली। ओके, हम लोग कन्फ्यूजन अटैक तो कर ही सकते हैं और टेलीपोर्ट भी कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। बट गलेड का I think ये अच्छा नहीं रहेगा स्पेशल अटैक, क्योंकि इसका अटैक अच्छा रहता है। बट फिलहाल स्टार्टिंग में यही काफ़ी अच्छी बात है। और स्टार्टिंग में इमोलगा पर ये कंफ्यूज भी हो चुकी है, जो कि और भी अच्छी बात है। सोने पे सुहागा, just like thunder shock. Okay कोई बात नहीं। ओ इसके पास बेरी है और ये एनिमेशन भी काफ़ी अच्छा था। Let's see, एक और कंफ्यूजन और ये फिर ख़त्म ही हो जाएगी। क्विक अटैक भी है उसके पास। Okay no issue. चलो गैलेड ने इमोलगा को हरा दिया है हमने, I mean to से। और गैलेड इवॉल्व भी हो गया है, 6 लेवल का हो चुका है Gallade. Unbelievable, I picked the wrong Pokemon. हाँ यार, और भी क्या बोल सकते हैं। Excellent, if you win you earn prize money and your Pokemon will grow. Battle other trainers and make your Pokemon strong. Okay Okay, I will make my own sorry my Pokemon battle to toughen it up. Omkar, grandpa, smell you later, मतलब बाद में मिलते हैं, I mean to say. Okay, हम भी बाद में मिलेंगे, पहले हम लोग एक काम कर लेते हैं। हमारा घर किधर गया? ऊपर है। मम्मी से मिल लेते हैं थोड़ा सा, और फिर मम्मी हमारे पोकेमॉन को हील कर देगी। और क्या चाहिए यार, बट स्टार्टिंग में गलेड मिल गया गाइज, और क्या चाहिए अपने को। सच्ची में बहुत खुश हूँ मैं, स्टार्टिंग में ही गलेड गाइज। इससे हमें फ्री का पोशन मिलेगा, तो मैं काय को छोड़ूँ। ओके, पोशन मिल चुका है फ्री का, चलो आगे जाते हैं। ओके, let's see कौन सा पोकेमॉन आता है। ओ, ये भी काफ़ी अच्छा पोकेमॉन है, बट यहाँ पे इतना स्टार्टिंग में मिलना, मैं और कोई अच्छा पोकेमॉन मिलेगा तो मैं ज़रूर पकड़ूंगा। फिलहाल मेरे पास पोकेबॉल भी नहीं है, हमें तो अभी प्यूटर सिटी जाना है ना। प्यूटर की विरिडियन सिटी, विरिडियन सिटी, ओके हाँ विरिडियन भूल गया मैं। प्यूटर तो बाद में आएगी, उसके पास क्या पता जिम लीडर्स के बाद भी पोकेमॉन चेंज होंगे रहेंगे, क्या पता, I don't know, हो सकता है। और इसमें तो आप लोग मेरे को कोई ये भी नहीं बता सकते ना कि गाइस कि ये पोकेमॉन पकड़ वो पोकेमॉन पकड़, क्योंकि ये पूरा रैंडमाइज़र है। कोई भी पोकेमॉन कहीं भी पॉपअप हो सकता है। जैसे लाइक पॉपअप नहीं होगा, मतलब बैटल में जब भी हम लोग घास में जाएंगे या फिर कोई भी जाएंगे तो वहाँ पे आ सकता है गाइस। ये तो टिपिकल पोकेमॉन फायर रेड का मिशन है, स्टार्टिंग वाला ओक का पार्सल डिलीवर करने का मिशन। तो ओक का पार्सल मिल चुका है हमें, तो चलो जाके प्रोफेसर ओक का उनका पार्सल दे देते हैं हम लोग। स्टार्टिंग में तो यहाँ से जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है, शॉर्टकट लेंगे। जब हम लोग लेज के ऊपर से कूद ही सकते तो हम लोग काय को ग्रास में से जाएं, इतनी ग्रास से तो जाना ही पड़ेगा। चलो प्रोफेसर ओक में आ गया हूँ आपका पार्सल लेके। बट सच्ची में गाइस गलेड बहुत ओपी पोकेमॉन है। ओक का पार्सल हमने दे दिया है, और क्या चाहिए। प्रोफेसर ओक अभी हमें पोकेडेक्स दे दो और पोकेबॉल दे दो। गैरी आ गया है वहाँ पे। I almost forgot what did you call me for. Oh right, I have a request for you too. On the desk there is my invention Pokedex. It's automatically record data on the Pokemon you have seen or caught. It's a high tech encyclopedia. Okay, high tech encyclopedia. Omkar and Gary, take this with you. Omkar receive, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। पोकेडेक्स मिल चुका है, अभी पोकेबॉल्स कौन देगा हमें? ओके, पोकेबॉल्स भी मिल चुकी है, 5 ही पोकेबॉल दिया है, कंजूस है तू। पता है पता है, चल अपने को मत सिखा। हमने ऑलरेडी ये गेम को बीट कर दिया, बट इस बार क्यों खेल रहे? क्योंकि इसमें रैंडमाइजर है, प्लस मेगा एवोल्यूशन भी I think इसमें एग्जिस्ट करता है, I guess. I hate to say, अरे यार पता है, ये भी पता है मेरे को, टाउन मैप लेना है तेरे घर से।
चलो जल्दी से आके डीजी से टाउन मैप ले लेते हैं। हालांकि इसने हमें धमकी दी थी कि मेरे घर के आजू बाजू दिखना मत, बट फिर भी हम धीट हैं, हम लेकर रहेंगे। ओके गाइस, हमें टाउन मैप भी मिल चुका है। अभी हम लोग आगे जाएंगे एंड हम लोग अभी हमारा दूसरा पोकेमॉन पकड़ेंगे। I don't know कौन सा पोकेमॉन हो सकता है वो। कोई अच्छा पोकेमॉन होगा तो काफ़ी अच्छी बात हो जाएगी। इससे बात तो हो चुकी थी। Let's see कौन सा पोकेमॉन आने वाला है। ओ my God, एक 2 लेवल का ज़ेपस्ट्राइका। सब सेकंड स्टेज वाले पोकेमॉन क्यों मिल रहे हैं मेरे को इतने स्टार्टिंग में? ओपी ओपी पोकेमॉन मिल रहे हैं गाइज। और ये क्या है? वो ज़ेपस्ट्राइका के ऊपर मतलब उसके नाम क्या है कि 2 येलो पट्टी, और मेरे इसके आगे ये क्या है? क्विक अटैक। इतना कुछ भी तो नहीं हुआ। हालांकि मैंने जब एक अटैक कर दिया तो तेरा ये ख़त्म ही हो गया। ओके, मैं बहुत बहुत स्ट्रांग हूँ, लिटरली बहुत स्ट्रांग हूँ मैं। देखते हैं और कौन सा पोकेमॉन आता है यहाँ पे। क्या एक बल्बसौर? मैं ज़रूर पकड़ूंगा यार, मतलब एक स्टार्टर पोकेमॉन को तो मैं क्यों ना पकड़ूँ। I guess अभी मेरे को समझा गाइस, अभी मेरे को समझा। ये जो कलर आ रहा है ना वहाँ पे, वो उनका टाइप बताता है। जैसे कि ग्रीन कलर रिप्रेजेंट करता है ग्रास टाइप को और पर्पल कलर रिप्रेजेंट करता है पॉइजन टाइप को, और मेरे यहाँ पे पिंक कलर रिप्रेजेंट करता है फेरी टाइप को, और ये जो ब्राउन कलर है उसको वो रिप्रेजेंट करता है फाइटिंग टाइप को। यार ये गेम सच्ची में बहुत ओपी है गाइस, thank you मेरे को आप लोगों ने बताया। मैं इसके ऊपर कन्फ्यूजन तो यूज़ करके देखता हूँ, अगर ये सर्वाइव कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, हालांकि ये नहीं कर पाएगा। ओके, ये सर्वाइव कर लिया तो हम लोग बल्बसौर को ज़रूर पकड़ेंगे गाइज, क्योंकि बल्बसौर एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन है। हमारे पास पोकेबॉल तो थे ही। Let's hope कि हम लोग इसको पकड़ लेंगे। और रेडिकल रेड बहुत अच्छा गेम है गाइज, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। अगर आपने नहीं खेला तो प्लीज़ पक्का खेल लो और मेरे साथ खेलो यार, बहुत मज़ा आएगी। यार जल्दी आ जा, नखरे क्यों कर रहे हैं अभी? इतनी तारीफ़ की तेरी मैंने, अभी जल्दी आ जा। 2 3, चलो गाइस पोकेमॉन हमने पकड़ लिया बल्बसौर को। अभी हम लोग क्या ओ पकड़ने का भी एक्सपीरियंस मिलता है। ये गेम सच्ची में बहुत अच्छा है। निकनेम नहीं देना है मेरे को। चलो आगे की सिटी में जाते हैं, फट से देखते हैं और क्या रखा है हमारे लिए। एक स्टार्टर पोकेमॉन, वो भी ग्रास टाइप, मतलब ऐसी वाइल्ड ग्रास में। यार ये भी पकड़ लेता, बट हमारे पास ऑलरेडी एक फाइटिंग टाइप पोकेमॉन है तो हम लोग इसको नहीं पकड़ेंगे। ऑब्वियस ही बात है ना, काय को पकड़ूँ मैं जब मेरे पास ऑलरेडी एक फाइटिंग टाइप पोकेमॉन है। तो वेरिडियन सिटी आ चुके हैं, एक बार पोकेमॉन हील कर लेते हैं, दोनों पोकेमॉन को हील हो जाएगा तो फिर काफ़ी अच्छा हो जाएगा। एक मिनट, यहाँ पे दो दो नर्स जो है, ये क्या हो रहा है?
एक मिनट, ये कुछ समझा नहीं यहाँ पे। ये पोकेमॉन हील करती है तो दूसरी वाली क्या करती है? You can change a Pokemon's nature for 7500 Poke dollar, are you interested? Okay, हम लोग पोकेमॉन के नेचर बदल सकते हैं इस गेम में। ये काफ़ी अच्छी बात है, मतलब सच्ची में ये गेम बहुत ही कुछ ओपी अलग ही लेवल का गेम है। यहाँ पे ये दद्दू हमें पोकेमॉन पकड़ना सिखाएंगे, मेरे को तो पता ही है, ऑब्वियस ही बात है। चलो यार इसको जल्दी से कर लेते हैं जल्दी से। ओ इनके पास एक हेडियर है। ओके, स्टार्टिंग में मतलब अगर वहाँ पे तो रहता है I guess, वो ये पकड़ के दिखाते हैं, वीडल पकड़ के दिखाते हैं, बट इस बार इस गेम में एक हेरडियर पकड़ के दिखाएंगे, XY वाला पोकेमॉन। ठीक, XY वाला नहीं है I think, ये तो वो वाला पोकेमॉन है, ब्लैक 2 वाला पोकेमॉन है। ब्लैक वाला, ब्लैक 2 वाला I guess यही वाला पोकेमॉन है। ठीक है, कोई बात नहीं। चलो हेरडियर पकड़ लिया दद्दू ने, अभी उसका क्या करो कि क्या पता, पकड़ के वॉक पे लेके जाओ उसको। ठीक है ठीक है। ये क्या मिला? Television set. Okay, ये एक और नया फीचर है कि उसका जो इन्फॉर्मेशन है वो ऊपर पॉपअप हो जाती है। ओके कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। अभी फ़िलहाल तो रोड 2 पे आ चुके हैं। और ये कौन है? Oh, you must be Omkar. Sorry, I almost didn't recognise you. I am one of Professor Oak's. I just picking up some packages for the professor. I think he wanted to give you this but he didn't manage to get it on time. Dex ने ये क्या होता है? While I am here, I may as well give you these two. Okay, Oran berries मिली। और एक है डेक्स नेव क्या होता है गाइस, उससे मेरे को पता तो नहीं चला। डेक्स नेव से क्या होता है, एक मिनट मेरे को देखना पड़ेगा। पोकेडेक्स में होगा I guess, क्या पता उससे क्या होता है, बैग में होगा I guess. की आइटम्स में देखते हैं, नहीं टाउन में कुछ तो नहीं आया I guess. ये दिया क्या मेरे को फिर? छोड़ो कोई बात नहीं, आगे जाके देखते हैं। मैं पीछे क्यों आया, पागल हूँ क्या? यहाँ पे देखते हैं कोई अच्छा पोकेमॉन आता है कि नहीं। ओके, ये काफ़ी अच्छा पोकेमॉन है, बट इसको नहीं पकड़ेंगे गाइज, मेरे को इंटरेस्ट नहीं है ऐसे पोकेमॉन में। रन करेंगे फ़िलहाल तो, देखते हैं आगे विरिडियन फॉरेस्ट में जाके देखते हैं क्या हो रहा है यहाँ पे। मिशन तो वही होने वाले हैं यहाँ पे। Let's see यहाँ पे कोई विरिडियन फॉरेस्ट में कोई तगड़ा पोकेमॉन मिलता है कि नहीं, क्योंकि अगर आज की पहले एपिसोड में हम लोग एक और पोकेमॉन ओ my God, मैं क्या बोल सकता हूँ यार, बास्टीडॉन, मैं क्या ही बोलूँ यार, इतने अच्छे अच्छे पोकेमॉन यहाँ पे मिल रहे हैं मेरे को। ये एक rock and steel type Pokemon है, उसका कलर से ही मैं समझ सकता हूँ। रॉक नहीं, ground and steel type Pokemon है I guess. मैं फ़िलहाल तो टेलीपोर्ट हो जाता हूँ यहाँ पे। उसकी स्पीड भी मेरे से ज़्यादा है I guess. I guess क्या है ही।
के रन कर लेता हूँ मैं फिर कभी पकड़ूंगा यार, ये गेम बहुत ओपी है। देखते हैं अभी कौन सा आ रहा है। एक स्टीलिक्स, लो भाई ये गेम मैं क्या ही बोलूँ अभी। ये rock type and steel type Pokemon है। मैं रन कर रहा हूँ यहाँ से। गाइज ये गेम बहुत ओपी है, बट आज का एपिसोड का टाइम वैसे भी कम होते जा रहा है एंड I think आज का एपिसोड छोटा रहेगा क्योंकि नेक्स्ट टाइम से हम लोग बड़े बड़े एपिसोड ट्राई करेंगे बनाने के। लेकिन फ़िलहाल तो हम लोग चले जाते हैं पोकेमॉन सेंटर के यहाँ पे और इस गेम को सेव कर देते हैं। पोकेमॉन तो हिल ही होंगे I guess मेरे, तो हम लोग यहाँ पे पोकेमॉन को, हमारे गेम को सेव कर लेते हैं। जल्दी हो जाए यार सेव, इतना भी टाइम क्यों लगा रहा है। ओके तो गाइज़ ये गेम सेव हो चुका है। तो गाइज़ आज की इस एपिसोड में बस इतना ही था। नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग और भी पोकेमॉन पकड़ने के ट्राई करेंगे एंड I hope आपको आज का एपिसोड पसंद आया। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।